अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel Mom's Dishes and Vlogs. आज की रेसिपी है हमारा Chudi ki Bhaaji ki Daal। जी हमारे साइड ना भाजी बोलते हैं और थोड़े लोग साग बोलते हैं। जी आज ना मैं Chudi ki Bhaaji ki Daal बनाने जा रही हूँ। माशाल्लाह बहुत मज़ेदार रहता है फ्रेंड्स और हमारे हेल्थ के लिए बहुत healthy भी है। जी ये चावल के साथ और रोटी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी रहता है। अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो दूसरे मज़ेदार रेसिपीज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करिए, इससे नोटिफिकेशन आपको पहला पहुंचता है। सो लेट्स स्टार्ट। यह देखिए मैं जी हाँ, मैं ना चार कटे Chudi ki Bhaaji ली हूँ। जी कटे मीन्स बंचेस बोलते हैं। जी हम ना हमारे साइड कट्टे बोलते हैं। जी चार बंचेस ली हूँ मैं। जी इसी तरह रहती है ये Chudi ki Bhaaji। जी इसी तरह छोटे छोटे पत्ते। जी आप ना थोड़े लोग आके साग बोलते हैं ये भाजी को, हमारे साइड आके भाजी बोलते हैं। जी हमारे हेल्थ के लिए बहुत healthy है फ्रेंड्स। जी आज ना आपको एक रेसिपी शेयर करूंगी ये भाजी का। जी अगले वीडियो में दूसरा रेसिपी शेयर करूंगी। इसी तरह हम कट कर लेना है ये भाजी को। जी इसी तरह कट कर लेना है और ये मोटे मोटे जो ये काड़ियां रहते ना जी ये निकाल देना है। जी थोड़े बारीक रहते हैं ना जी वो हम निका-, कट कर लेना है, तोड़ लेना है। जी हाथ से ही तोड़ लेना है और अच्छा सा वॉश करके एक चार बार हम एक साइड पे रख लेना है। जी इसमें ना बालू रहती है इसलिए एक चार बार अच्छा सा वॉश करना है, वॉश करके एक साइड पे रख लेना है। और यह मैं कुकर में एक कप तुअर की दाल ऐड कर रही हूँ। जी इसे अरहर की दाल भी बोलते हैं, हम तुअर की दाल बोलते हैं। और ये तुअर की दाल को एक दो बार ना अच्छा सा वॉश करके इसमें मैं पानी ऐड कर रही हूँ। एक फाइव हंड्रेड एम एल पानी ऐड कर रही हूँ। एक तीन से चार ग्लास रहता है पानी ऐड करके हम एक आधे घंटे के लिए भीगने रखना है। इससे ना हमको गैस सेव होता है और जल्दी से पक जाती है दाल, इसलिए भीगने रखना है। अब ना आधे घंटे के बाद इसमें मैं ये भाजी ऐड कर रही हूँ। जी अच्छा सा वा-, अच्छा वॉश किए हुए भाजी को ऐड कर रही हूँ मैं। ऐड करके इसमें अब हम टमाटर ऐड करना है। जी वन फोर्थ के जी टमाटर ऐड कर रही हूँ। एक चार टमाटर ऐड करी हूँ मैं और बीस हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। इसमें ना तीखापन थोड़ा कम रहता है फ्रेंड्स, इसलिए मैं बीस ऐड करी हूँ। आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं हरी मिर्च को। अब इसमें ना एक चॉप किया हुआ प्याज ऐड करी हूँ। अब इसमें थोड़ा इमली ऐड करी हूँ मैं, इमली थोड़ी सी इमली बस ऐड करी हूँ। और एक आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर ऐड करी हूँ मैं। और एक टेबलस्पून ऑयल ऐड कर रही हूँ, जो भी कुकिंग ऑयल ऐड कर सकते हैं, एक टेबलस्पून ऐड करी हूँ। और अच्छा सा ऐसा हम पुश कर लेना है। जी इसमें ना मैं पानी ऑलरेडी ऐड करी हूँ फ्रेंड्स। जी हम दाल ना भीगने रख लेते हैं ना, जी वही पानी बस है। जी ऑलरेडी पानी है इसमें। इसी तरह हमें ऐसा पुश करके अब ना इसके ऊपर हम ढक्कन लगा देना है। ढक्कन लगा के हम गैस ऑन करके एक चार विजिल आने तक पका लेना है। जी, चार विजिल आना है और चार विजिल आने के बाद देखिए मैं इतना थोड़ा ठंडा होने के बाद ओपन कर रही हूँ। देखिए अच्छा सा दाल और ये टमाटर, हरी मिर्च सब कुछ नरम सा पक गए हैं। जी, और ये देखिए एक्स्ट्रा पानी है ना, जी एक्स्ट्रा पानी को हम निकाल देना है फर्स्ट। जी, निकाल के हम दाल को मैश कर लेना है पानी को निकाल के। जी, एक चम्मच के हेल्प से देखिए इसी तरह ये एक्स्ट्रा पानी रहता है ना, ये पानी निकाल देना है। निकाल को ही हम मैश कर लेना है, नहीं तो नहीं मैश कर सकते हैं हम, तकलीफ होती है। लेकिन ये पानी नहीं फेंकना है फ्रेंड्स। जी, एक ना एक बोल में एक साइड पे रख लेना है ये पानी। ये पानी को हम फिर से ऐड करेंगे और ये मैशर के हेल्प से हम इसी तरह हम अच्छा सा मैश कर लेना है। जी, अच्छा मैश कर लेना है। टमाटर और हरी मिर्च भी अच्छा सा नरम हो जाना है, लेकिन बिल्कुल नरम नहीं करना है दाल को। जी, थोड़ा मोटा मोटा ही हम मैश करना है, तभी टेस्ट रहता है। देखिए इसी तरह मैश करें तो ना आराम से मैश हो जाता है। देखिए जी, मैश हो गई है हमारी ये दाल। अब ना इसे अब हम बघार लेंगे। जी, जो तड़का लगाते बोलते हैं ना, जी हमारे साइड ना बघार लेते बोलते हैं। अब हम तड़का लगा लेंगे। एक बाउल में एक चार टेबलस्पून ऑयल ली हूँ। ऑयल थोड़ा गर्म होने के बाद इसमें एक टीस्पून राई ऐड कर रही हूँ, मस्टर्ड सीड्स ऐड करी हूँ, एक टीस्पून जीरा ऐड करी हूँ और वन फोर्थ टीस्पून मेथी का दाना ऐड करी हूँ और एक चॉप किया हुआ प्याज ऐड करी हूँ और एक पांच लहसुन की कली थोड़ा मैश करके ऐड करी हूँ और एक दो सूखी मिर्च ऐड करी हूँ, जी तोड़ के ऐड करी हूँ सूखी मिर्च को। और हम इसे फ्राई कर लेना है। जी थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, प्याज आके थोड़ा लाल हो जाना है जब तक हम फ्राई करना है। अब इसमें फ्राई होने के बाद इसमें अब हम कड़ी पत्ता ऐड करेंगे। हम ना कड़ी पत्ता को करेपाक बोलते हैं। जी थोड़ा करेपाक ऐड करेंगे। ऐड करके हम थोड़ा फ्राई कर लेना है फिर से एक मिनट के लिए। फ्राई होने के बाद अब इसमें हम ये मैश किए हुए ना ये दाल को ऐड करेंगे। जी ये पूरी दाल को अब इसमें हम ऐड कर देना है, हल्का सा ऐड करना है। अब एक टेबलस्पून नमक ऐड कर रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार नमक को ऐड कर सकते हैं। और साल्ट ऐड करने के बाद हम अच्छा सा मिक्स कर लेना है। जी हम इसमें अब तड़का लगा लेते हैं ना, ये पूरे चीज़ प्याज और लहसुन ये कड़ी पत्ता सब कुछ इसमें मिक्स हो जाना चाहिए। जी अच्छा सा हल्का सा मिक्स कर लेना है। मिक्स करके इसमें ना हम ऑलरेडी एक साइड पे निकाल के रखे थे ना जी मैश करने के टाइम पे दाल का पानी, ये पानी भी इसमें ऐड कर देना है। पानी भी ऐड करके पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम में रख के हम पका लेना है। जी ढक्कन क्लोज करके एक पाँच मिनट के लिए पका लेना है। और पाँच मिनट के बाद देखिए माशाल्लाह हमारे Chudi ki Bhaaji की दाल पक गई है। जी बहुत मज़ेदार रहती है फ्रेंड्स, जी बहुत healthy भी है हमारे हेल्थ के लिए। आप ज़रूर ट्राई करिए और रोटी के साथ चावल के साथ बहुत अच्छा रहता है ये Chudi ki Bhaaji की दाल। आप ज़रूर ट्राई करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए।
अगर आप लोगों को ना ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करिए, इससे आपको नोटिफिकेशन पहला पहुंचता है। इंशाअल्लाह दूसरे मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ या अच्छे ब्लॉग के साथ जल्दी में ही मिलेंगे। जब तक दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।